दो सितंबर को पड़ने वाली सोमवती Amavasya का आज का हमारा उपाय उन माता पिता के लिए है जो बच्चों के विवाह को लेकर परेशान हैं। जिन बच्चों का विवाह योग नहीं बन रहा है या जिन बच्चों के विवाह में लगातार देरी हो रही है, अटकाव आ रहे हैं, विवाह बाधा बनी हुई है, उनके माता पिता के लिए विशेष तौर से वीडियो है। उनको ज़रूर इस वीडियो को देखना चाहिए और जानना चाहिए और उन्हें उपाय भी करना चाहिए, तुरंत फलीभूत होगा। कारण कि इस दिन बहुत सारे शुभ योग बन रहे हैं। सोमवती Amavasya के दिन जो शुभ योग बन रहा है वो है शिव योग और सिद्धि योग। शिव योग जो है वो बन रहा है दो सितंबर को सुबह छः बजकर बीस मिनट से इसका निर्माण हो रहा है, और जो सिद्धि योग है वो शाम को छः बजकर बीस मिनट से शुरू होके तीन सितंबर को सुबह तक रहने वाला है। और हमारा उपाय है रात्रि का। Amavasya की रात्रि को किए गए उपाय तुरंत फलीभूत होते हैं, ये सब लोग जानते हैं बहुत अच्छे से, क्योंकि ये रात्रियाँ ऐसी होती हैं जिन रात्रियों में नेगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। और ऐसे में आपका जो एक उपाय है आज का, ये बच्चों के जीवन में अंधकार दूर करके उजाला भर देगा, रोशनी भर देगा। बच्चों के तुरंत विवाह योग बनेंगे, शीघ्र बच्चों के जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आएंगी। कैसे करेंगे आप, किस प्रकार से करेंगे उपाय, बता रही हूँ आपको। लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ वीना शर्मा। अगर आप वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका सब्सक्राइब हमारा मोटिवेशन है और आपका शेयर हो सकता है किसी दूसरे के जीवन में खुशियाँ ले आए तो आपके भी जीवन में खुशियाँ आएंगी। क्या करना होगा, ये वैसे भी दिन स्नान दान का होता है और विष्णु भगवान के निमित्त होता है। विशेष तौर से भोलेनाथ माँ पार्वती की पूजा जरूर की जाती है Amavasya के दिन। आपने उपाय करना है रात्रि को। दिन भर में आप Amavasya के उपाय जितने भी करें, आपके पितरों के निमित्त, आपके देवताओं के निमित्त जो भी उपाय करें, माता पिता जरूर करें। बच्चे भी इस दिन अगर कोई पूजा आराधना कुछ करना चाहें अपने शीघ्र विवाह के लिए तो ज़रूर करें। लेकिन मैं जो चीज़ एक बता रही हूँ बहुत आसान, आपके घर में ही करना है, इससे आपको कुछ भी बाहर करने नहीं जाना है और सामग्री भी इसमें कोई नहीं ज़्यादा लगने वाली है। जैसे ही सायकाल हो जाए, दिन भर से आपके सोने जाने का समय हो कि आप अभी सोने जाएंगे और आपने खाना पीना सब काम आपने टोटल निपटा लिए हैं, और निपटाने के बाद जैसे ही आप सोने जाएं तो आपको क्या करना होगा, थोड़े लेने होंगे चावल। कितने? सिर्फ और सिर्फ एक मुट्ठी चावल। एक मुट्ठी चावल ले लीजिए। इस उपाय को आ, मैं कहूँगी कि या तो माँ करे विशेष तौर से या फिर पिता करे, दोनों करें। और मान लीजिए कोई कारण रहा हो कि माता और पिता दोनों ही किसी कारण से ना कर पा रहे हों, तो फिर लड़के और लड़कियां जो अविवाहित हैं, जिनके विवाह में देरी हो रही है, वो खुद भी कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लड़के तो कर ही सकते हैं जो मैं उपाय बता रही हूँ, लेकिन अगर लड़कियाँ करना चाहें तो वो भी अनमेरिड होती हैं, वो भी कर सकती हैं, क्योंकि उनको भी जितने भी उनके देवी देवता होते हैं माता पिता के घर के, सबका उन्हीं के साथ उनका अटैच माना जाता है। और शादी के बाद उनका ससुराल वालों के देवी देवता पितरदेव उन सबसे उनका संबंध बन जाता है और फिर उनका वो आराधना पूजा करती हैं। तो जैसे ही आप रात्रि में सोने के लिए जाएं, आपके रात्रि का समय हो जाए सोने का, उस समय में आपको थोड़े से चावल लेने हैं। और चावल में मैं यहाँ ये नहीं कहूँगी आपको कि चावल टूटे फूटे ना हो, चावल छांट के लेना, इस प्रकार की कोई बात नहीं है। बस आप जो भी आपके चावल घर में पड़े हों आपके रसोई किचन में, वहीं से एक मुट्ठी चावल आप भर लीजिएगा। और एक लीजिएगा प्लेट, प्लेट आपकी कोई भी हो सकती है, स्टील की भी हो सकती है, दूसरे किसी धातु की भी हो सकती है। हम यहाँ बच्चों के विवाह के लिए उपाय करने जा रहे हैं, तो जिस चीज़ का हमें ज़रूरी है वही चीज़ ज़रूरी है, जो चीज़ नहीं ज़रूरी उसकी मैं आपको ज़रूरी नहीं बताऊंगी। तो प्लेट किसी भी धातु की हो सकती है आपकी, उस प्लेट में इस चावल को डाल लीजिए। और चावल डालने के बाद अब आपको रात्रि में आपके एक दीपक तैयार करना है, उसी वक्त में कर लीजिएगा जिस वक्त में आपके सोने का टाइम हो, आप सारे काम निपटा लें, उसके बाद से एक दीपक तैयार करिएगा। दीपक क्या तैयार करना है? दीपक आपको आटे का तैयार करना है। यहाँ मैं आपको नहीं कहूँगी कि आप मिट्टी का दीपक लें, लेकिन बहुत ही रेयर केस में अगर मान लीजिए कोई कारण ही है कि आप आटे का दीपक नहीं बना पा रहे हैं, तो फिर आप मिट्टी का दीपक ले लीजिए, कोई चिंता वाली बात नहीं है। लेकिन कोशिश करें हमारे उपाय का जो हिस्सा है वो आटे का दीपक है, आटे का ही दीपक आपको लेना चाहिए, बना लीजिए। अगर पहले से आटा अच्छा स्वच्छ पवित्र आटा लगा हुआ हो तो उसमें से थोड़ा सा निकाल लें, उसका चाहे दीपक बना लें। दीपक आपको सिर्फ एक मुखी बनाना है और एक मुखी दीपक बनाने के बाद उसमें लंबी बत्ती लगाइए और लंबी बत्ती लगाने के बाद इसमें आप घी भर सकते हैं, तिल का तेल भर सकते हैं, सरसों का तेल भर सकते हैं। इनमें से तीनों में से जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो ही आप इसमें भर लीजिए। और भर लेने के बाद ये जो प्लेट है आपकी जिसमें एक मुट्ठी चावल है, इसके ऊपर रख लीजिए और एक लीजिए माचिस। और लेने के बाद अब आपके घर की छत पर जाइए, आपके घर की छत पर आपको जाना है। अब यहाँ अगर ये बात आती है कि जी हमारे घर की छत नहीं है, बड़े शहरों में बिल्डिंग इस प्रकार की होती है कि उनकी छत नहीं होती है, तो आपकी बाहर की जो बालकनी होगी वो भी हो सकती है, फिर खुले में बाहर की बालकनी हो आपके छत के ऊपर की, या फिर अगर छत है जिनके घरों में तो उनको तो बहुत सुविधा है कि वो कर सकते हैं। छत पर जाएं, आपकी छत के मक, मकान की छत पर जो दक्षिण दिशा है उस दक्षिण दिशा में इस प्लेट को रखें और रखने के बाद आपका खुद का मुख भी दक्षिण दिशा की तरफ हो जाएगा और इस दीपक का मुंह भी दक्षिण दिशा की तरफ होना चाहिए, यानी कि लो का मुख दक्षिण दिशा की तरफ हो। और अब इस दीपक को जला दीजिए। दीपक जला देने के बाद आपको वहाँ पर बैठ के, अगर तो आपको कोई मंत्र आता है, कोई पितृ कवच आता है, पितृ स्तोत्र आता है तो उसे पढ़िए, नहीं आता कोई मंत्र ओम पितृभ्यो नमः, ओम पितृभ्यो नमः आता है तो वो पढ़िए। कुछ नहीं आता कुछ भी ना करें, आप बस सिर्फ अपनी लैंग्वेज, अपनी भाषा में हाथ जोड़ के अपने बड़े बुजुर्गों को, अपने पितरों को नमस्कार करें। नमस्कार करने के बाद आपको अपनी लैंग्वेज में, अपनी भाषा में हाथ जोड़ते हुए उनसे माफ़ी मांगनी है। आपके अपने और बच्चों के जाने अनजाने में कुछ भी किए हुए, कोई भी कार्य ऐसे किए हुए जिनसे बच्चों की जन्मकुंडली विवाह दोष बना हुआ है, पितृदोष बना हुआ है, उसके कारण से बच्चों का विवाह नहीं हो रहा है। आप नहीं जानते तो भी पितृ हमारे जानते हैं कि क्या कारण है। उनके आगे हाथ जोड़ के विनती करिए बच्चों के विवाह की। इसीलिए कह रही हूँ इस उपाय को माता पिता जरूर कर लें। अब लड़के तो कर सकते हैं घर के, लेकिन लड़कियां भी अगर करना चाहें तो कर लें, क्योंकि अनमेरिड लड़कियां माता पिता के घर की होती हैं। तो आप माता पिता हों चाहे बच्चे हों, हाथ जोड़ के बच्चों के विवाह की, बच्चे खुद हों तो अपने विवाह की, माता पिता हों तो उनका नाम लेके प्रार्थना करें, क्षमा मांगे। खास तौर से क्षमा याचना बहुत ज़रूरी है आपके लिए उस वक्त करना। और दीपक छोड़ दें, अगले दिन सुबह आपकी प्लेट उठा लाएं, आटे का दीपक हो तो वहीं का वहीं पड़ा रहने दें, कोई जीव जानवर खा लेंगे छत पर। और अगर आ, मिट्टी का दीपक हो तो आप उसे उठा लाएं और पानी में विसर्जित कर सकते हैं। ज़रूर करें आपके घर का ये छोटा सा उपाय, तुरंत अगले ही दिन आप देखेंगे कि चमत्कार होगा, बच्चों के लिए संदेश आएगा, तुरंत विवाह योग बनेगा। वीडियो कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। Thanks for.